अगर आप लोगों को कोई जो बोर हो रहा है उस व्यक्ति को हंसाने में, मनोरंजन करने में मज़ा आता है तो ये वर्ड आपके लिए है और इस सेंस में भी इसका यूज़ होता है। तो आज का वर्ड है amuse. Amuse सेंटेंस में वर्ब की तरह यूज़ होता है, जिसका मतलब होता है मन बहलाना, जी बहलाना या मनोरंजन करना। आप इस इमेज में देखिए, इस लड़की को कोई व्यक्ति इसका मन बहला रहा है या इसको खुश कर रहा है। ये पहले बोर थी तो कोई व्यक्ति ने इसको खुश किया, मन बहलाया इसका। तो और अच्छे से इसे इसको समझते हैं ये सेंटेंस में किस सेंस में यूज़ होता है। Amuse ka matlab hota hai किसी का मन बहलाना या किसी को हंसाना या ख़ुद का मन बहलाना। इसे ध्यान से सुनिए, किसी का मन बहलाना या किसी को हंसाना या ख़ुद का मन बहलाना, या इसको यूँ कह लो किसी का ध्यान सुखद ढंग से रखने के लिए उसका मन बहलाना या जी बहलाना या खुश करना या उसको मनोरंजन करना उसका। Example से इसे समझते हैं। पहला example है किसी दूसरे व्यक्ति का मन बहलाने के सेंस में example, my funny drawing amuse the kids, मेरे मजाकिया चित्रों ने बच्चों को खुश किया। This movie will amuse you, यह फिल्म आपको मनोरंजन करेगी। दूसरा example है खुद का मन बहलाने के सेंस में, I am sure I will be able to amuse myself for few hour. इसका मतलब मुझे यकीन है कि मैं कुछ घंटों के लिए खुद को खुश रखने में सक्षम हो जाऊंगा। एक और example देते हैं, आप लोगों को समझ में आ जाएगा। सब यहाँ बैठ कर के बोर हो रहा था, एक आदमी आया और फिर नाटक शुरू किया जिससे लोग यह देख करके खुश हुए। तो उस आदमी ने उन लोगों को, उन लोगों का मनोरंजन किया, मन बहलाया, जी बहलाया। तो इसका ओवरऑल बात यह है, amuse word ka matlab, सॉरी, amuse word तब यूज़ होता है जब, जब किसी का मन बहलाना हो या जी बहलाना हो या खुद का मन बहलाना हो। जब कोई व्यक्ति बोर हो रहा है या कोई बच्चा बोर हो रहा है तो उसको हंसाने के लिए, उसको, उसको हंसाने के लिए, उसका मन बहलाने के लिए इस वर्ड का यूज़ करते हैं। तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। Thanks for watching this video. अगर आप इस चैनल पर नए हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।